आप सुन रहे हैं दास्तान खौफ अनूप के साथ। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं सब खैरियत है। स्वागत है आपका अपने YouTube channel horror story in Hindi दास्तान खौफ में। आज की कहानी शुरू करने से पहले बस एक ही निवेदन करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आपके पास कोई सजेशन है तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, ताकि हम हर कहानी में पूरी सुधार करने की कोशिश करें। तो दोस्तों, बिना विलंब किए चलिए आज की खौफनाक कहानी को शुरू करते हैं। मेरा नाम दिलीप है, मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। यह कहानी मेरे चाचा की है। चाचा और हमारे परिवार वाले सब एक साथ ही रहते हैं। जब मैं लगभग 5 साल का था तब उनके साथ यह घटना घटित हुई थी। आज भी जब वो घटना चाचा बताते हैं तो हम सभी डर से सिहर उठते हैं और यही सोचते हैं कि चाचा की जगह अगर मैं होता तो मेरे साथ क्या होता। भूत चाहे जैसा भी हो, वह किसी भी आकृति, छाया रूप में प्रकट हो सकता है और जब चाहे वो विलीन हो सकता है। चाहे वो दुष्ट आत्मा हो या अच्छी आत्मा, डर दोनों से ही लगता है, क्योंकि बचपन से ही हम भूत प्रेतों को कहानियों, फिल्मों इत्यादि में खूंखार रूप में ही देखा है, इसलिए डर जायज़ है। यही मेरे चाचा के साथ हुआ। सुनकर आपको शायद उतना डर न लगे, लेकिन जिसके साथ घटना हुई होती है वही समझ सकता है। मेरे परिवार वाले पूर्ण रूप से खेती पे ही निर्भर रहते थे। 12 महीनों खेती ही होती थी। चाचा क्योंकि जवान थे और उनकी शादी भी नहीं हुई थी, इसलिए खेतों की रखवाली के लिए वो रात के समय खेतों में ही मढ़ई में रहा करते थे। मढ़ई जिनको पता नहीं है उनको मैं बता दूं कि खेतों के बीच में एक घास फूस का घर बनाया जाता है जो बांस के सहारे ऊपर उठा होता है। उसी में बिस्तर लगा के चाचा रात को सोते थे। सितंबर का महीना था, ठंड अभी शुरुआत हुई थी, इसलिए चाचा कंबल और कुछ घास फूस और सूखी लकड़ियों को लेकर मढ़ई के पास में ही आग जलाई और थोड़ी देर आग तापने बैठ गए। बीच बीच में वो देसी लोकगीत भी गुनगुनाते लगते थे।
उनको गाना गाने का बहुत ही शौक था। अभी वो गाना शुरू किए ही थे कि उन्हीं के साथ साथ किसी बुजुर्ग व्यक्ति के गाना गाने की आवाज़ सुनाई देने लगी। चाचा चौंक गए कि अभी मेरे खेत में कौन आ गया, कोई चोर तो नहीं। यही सोचकर वो उठकर इधर उधर देखने लगे और आवाज़ देके पूछे, कौन है चाचा, कोनो काम बा का? उधर से धीरे धीरे किसी के पास चलने की आवाज़ आई। क्योंकि अंधेरा ज़्यादा था इसलिए स्पष्ट रूप से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। उधर से आवाज़ आई, आवत बानी बबुआ। आवाज़ से यह स्पष्ट हो गया था कि कोई बुजुर्ग इंसान ही है। जब वो बुजुर्ग इंसान पास में आया तो चाचा देख के हैरान हो गए कि वो बुजुर्ग बहुत ही दुबले पतले और आंखें ऐसी सूखी सूखी सी थी। चाचा उनसे पूछे कि क्या बात है दादाजी, अभी आप इस रात में और ठंड में क्या कर रहे हैं यहाँ? आप तो हमारे गांव के भी नहीं लगते। तो वो बुजुर्ग इंसान बोले कि अरे मेरा गांव पहले यहीं पे था, 15 साल बीत गए, मैं यहाँ से दूसरी जगह चला गया था। तुम नहीं पहचानोगे, लेकिन मैं तुम्हें पहचानता हूँ, तुम जोगिंदर के बेटे हो ना? चाचा उस बुजुर्ग व्यक्ति की बात सुनकर हैरान थे। फिर वो बुजुर्ग बोले, मैं रास्ते से गुजर रहा था, तभी तुम्हारी गाने की आवाज़ सुनाई दी और कुछ रोशनी भी। मुझे भी गाने का थोड़ा बहुत शौक है, इसलिए सोचा कि चलो आग भी ताप लेंगे और थोड़ा बहुत साथ में गुनगुना लेंगे। चाचा बोले, अरे आइए आइए बैठिए, सुनाइए आप भी कुछ। बुजुर्ग इंसान वहाँ पे बैठ गए और दोनों मर्द मस्त होके जुगलबंदी करने लगे। लगभग आधे घंटे तक उनका यह कार्यक्रम चलता रहा। जब गाना यह सब खत्म हुआ तो बुजुर्ग इंसान बोले कि खैनी खाते हो? राजेंद्र चाचा बोले, हाँ दादाजी खाते हैं, रुकिए बनाता हूँ आपके लिए। खैनी हाथ में मलते हुए चाचा बोले, दादाजी आप रोज आइए और हम मस्त साथ में गाना गाएंगे। बुजुर्ग इंसान एकदम धीमी आवाज़ में बोले कि अब बेटा हड्डियों में इतना ताकत नहीं है, इधर से गुजर रहा था तो आ गया, कल का पता नहीं, देखते हैं। खैर चाचा जी आगे कुछ नहीं बोले। उन्होंने उस बुजुर्ग आदमी को खैनी दिया और वो इंसान चुपचाप खैनी मुंह में डालते हुए उठकर फिर से वहीं अंधेरे में गायब हो गया। चाचा जी ने सोचा, चलो आज कोई मेरे मन मुताबिक वाला इंसान मिला, काश वो कल फिर आए। ऐसा कहकर वो खाना खा के मड़ही में जाकर लेट गए। दूर दूर से सियारों और कुत्तों की भौंकने की आवाज़ें आ रही थी, लेकिन चाचा जी इन सभी से बेखबर गाना गुनगुनाते हुए सो गए।
सुबह हुई और चाचा जी घर आ गए। नहा धोकर खाना ये सब खाकर घूमने निकल पड़े। तभी रास्ते में उनका दोस्त राधे श्याम मिल गया। वो दोनों बचपन के पक्के दोस्त थे। चाचा जी उनसे बोले, यार कल रात बड़ा ही मज़ा आया। तो राधे श्याम चाचा मजाक में बोले, क्यों, कोई लड़की पसंद आ गई क्या? चाचा जी हंसकर बोले, अरे नहीं नहीं, मेरी किस्मत इतनी अच्छी कहाँ। दरअसल कल रात को एक दादाजी की उम्र के इंसान मिले, बड़े अच्छे इंसान थे, गाने के शौकीन थे, बिल्कुल मेरे ही जैसे। कह रहे थे कि हमारे गांव के ही हैं, लेकिन कुछ साल पहले यहाँ से चले गए थे, जब हम सब छोटे थे तब। राधे श्याम ये सुनकर थोड़ा सोच में पड़ गए, हमारे गांव से कौन बुजुर्ग चले गए थे जो गाने के शौकीन थे? ऐसा तो कोई नहीं है। एक मिनट, राधे श्याम चाचा चौंक के बोले, ये बुधुआ के दादाजी तो नहीं थे? चाचा जी एकदम झिझकते हुए बोले, अरे उसके दादाजी तो कब के गुजर चुके हैं, वो कैसे हो सकते हैं? मेरे सामने एकदम जिंदा इंसान थे। राधे श्याम चाचा बोले, तब वो शायद हमारे गांव के नहीं थे, क्योंकि जब से हमें होश आया है ऐसे गाने वाले इंसान के बारे में मैंने नहीं सुना। जो गाते हैं वो तो हमारे सामने ही है, कीर्तन में ओझा जी और बबलू जी ही गाते हैं। और पहले कौन गाता था, वो भी 15 साल पहले, ये कहना थोड़ा मुश्किल है। चाचा जी बोले, क्यों ना आज रात को तू भी मेरे साथ चल, दोनों यार मस्ती करेंगे, देसी दारू की जुगाड़ भी कर लिया जाएगा। राधे श्याम चाचा जी बोले, चल ठीक है, शाम को मिलते हैं फिर। दोनों वापस अपने अपने घर की तरफ चल दिए। शाम हुई और दोनों कंबल ये सब लेकर खेत की तरफ बढ़ गए। राधे श्याम चाचा बोले कि क्या सब चीज़ों का जुगाड़ कर लिया है ना? तो चाचा जी हंसकर बोले, ये भी पूछने की बात है भला। रात में दोनों मद मस्त होकर देसी दारू और चखने में एकदम तीखेदार चने का सेवन करते हुए मस्त होके गाना गुनगुनाते रहे। तभी राधे श्याम चाचा थोड़ा मज़े के लहजे में चाचा जी से पूछे कि आज तेरा वो सिंगर दादाजी नहीं आए? अभी चाचा जी कुछ बोलते उसके पहले खेतों की झुरमुट में किसी की भागने की आवाज आई। दोनों एकदम चौंक गए। चाचा को लगा शायद चोर होगा। वो मढ़ई से नीचे उतर उसके तरफ भागे। उनके पीछे पीछे राधे श्याम चाचा, लेकिन उन्हें कोई नहीं मिला। थक हार कर वो दोनों वापस मढ़ई की तरफ बढ़ गए। चाचा बोले, साला पकड़ा जाता ना तो बड़ी मार मारता। राधे श्याम चाचा बोले, अरे वो कोई सियार या दूसरा कोई जानवर होगा, छोड़ ना यार, अभी मज़ा खराब मत कर, चल गाना सुना।
उसके बाद दोनों फिर से उसी मस्ती में छा गए और लगभग 11 बजे तक दोनों सो गए। अगली सुबह दोनों वापस अपने घर आ गए। फिर से वही दिनचर्या। शाम हुई तो चाचा जी आज अकेले ही खेत पे चले गए। खेत में पहुंचकर फिर से खाना ये सब खाकर आग तापने बैठ गए। थोड़ी देर बाद फिर से खेतों की झुरमुट से किसी की चलने और खड़खड़ाने की आवाज आई। चाचा की नज़र उस तरफ गई तो कोई इंसान उनकी तरफ आ रहा था। पास में जब आए तो वो वही बुजुर्ग इंसान थे। राजेंद्र चाचा खुश होकर बोले, आइए दादाजी बैठिए, कल क्यों नहीं आए थे? लेकिन इस बार वो बुजुर्ग इंसान थोड़े गुस्से में था। उसने कहा, मैं कल आया था लेकिन वापस चला गया। चाचा जी को थोड़ा ताज्जुब हुआ। उन्होंने कहा, क्यों वापस क्यों चले गए आप? तो वो गुस्से में बोले, तो उस लड़के के साथ क्या कर रहा था, राधे श्याम के साथ, उसको खेत में क्यों लाया था? तो चाचा जी बोले, अरे वो मेरा दोस्त है, आपसे ही मिलवाने लाया था। तो इस बार वो और गुस्से में बोले, नहीं, मुझे और किसी से नहीं मिलना, और उसने मुझे बुढ़ापे में बहुत परेशान किया था। चाचा जी हैरान होकर पूछे, आप उसको भी जानते हैं? तो वो बुजुर्ग इंसान थोड़ा गंभीर होकर बोले, हाँ मैं सबको जानता हूँ। चाचा जी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि चाचा जी अपने दोस्त से 3 साल छोटे थे, इसलिए उनकी बचपन की ये सब बातें याद नहीं थी। फिर वो बुजुर्ग थोड़े गुस्से में बोले, चल मेरे लिए खैनी बना और गाना गाना शुरू हो जा। इस बार उनके आवाज में कड़कपन के साथ साथ डरावनापन और आदेश से भरा था। चाचा जी बोले, आप ऐसे क्यों बात कर रहे हैं? मैं आपका नौकर हूं क्या? थोड़ा सा गा क्या लिया, मुझे नौकर ही समझ बैठे हैं। लेकिन इस बार वो बुजुर्ग इंसान एकदम मुंह के सामने अपना चेहरा लाकर बोले, तुझे डर नहीं लगता? चाचा जी चिढ़ते हुए बोले, मुझे क्यों डर लगेगा? इस बार वो बूढ़ा इंसान अजीब सी आवाज में बोला, मैं बुधवा का ही दादा हूं, बोल अब डर लगा ना? इतना सुनते ही चाचा जी को एक करंट जैसा झटका लगा। वो लपक कर पीछे हटे और जोर जोर से भूत भूत चिल्लाते हुए वहां से लगे भागने। उनके पीछे पीछे वो बुजुर्ग इंसान दौड़ते हुए बोला जा रहा था, भाग कहाँ रहा है अब, तुझे तो डर नहीं लगता ना, कम से कम खैनी तो देते जा। लेकिन चाचा जी बिल्कुल भी बिना पीछे मुड़े बस भागते ही जा रहे थे।
जब उन्हें गांव की थोड़ी सी रोशनी दिखाई दी तब उन्होंने थोड़ी सी राहत की सांस ली और धीरे धीरे चलने लगे। उनके दिमाग में पता नहीं क्या आया, फिर से पीछे मुड़ के देखा तो फिर से तेजी से भागने लगे। वह बुजुर्ग इंसान इतना कमजोर दिख रहा था जिसकी हड्डियों में ताकत तक नहीं थी। वो अभी भी चाचा के पीछे इतनी तेज दौड़े दौड़े आ रहा था और चिल्ला रहा था, अरे खैनी तो देते जा, वरना पूरी रात तुझे सोने नहीं दूंगा। चाचा जी ने अपने धोती से खैनी का पूरा डिब्बा सहित फेंक दिया और दौड़ते दौड़ते सीधा घर के पास आके लगे जोर जोर से दरवाजा पीटने। उनके बड़े भैया यानी कि मेरे पिताजी दरवाजे के पास आए और चाचा जी की ऐसी हालत देखकर जल्दी से उनको घर के अंदर ले गए। चाचा जी अभी भी भूत भूत कहकर बुदबुदा रहे थे। पिताजी उन्हें समझाकर पूछने लगे, अरे क्या हुआ है, बताएगा भी? कोई इसके लिए पानी लाओ पहले। मेरी माँ ने पानी लाया और वो गटागट पूरी पानी पी के लंबी सांस लिए पूरी कहानी बताए। वो बुधवा के दादाजी थे, मुझसे कल भी मिले थे और पूरी घटना का बयान डरते डरते करते गए। पिताजी उन्हें हिम्मत देते हुए समझाने लगे कि अरे अभी कोई भूत नहीं है, तुम घर पे हो, कल सुबह देखते हैं, अभी सो जाओ यहीं पे। चाचा जी पूरी रात सो नहीं पाए। उन्हें ऐसा लग रहा था कि फिर से वो खैनी मांगने आएगा। खैर जैसे तैसे करके रात बीती। सुबह उनको बहुत ही तेज बुखार चढ़ गया था। गांव के ही ओझा जी को बुलाया गया। झाड़ फूक ये सब करके उनका डर कुछ कम कर दिया गया। तब जाके वो ओझा जी बोले, हाँ इसकी सारी बात सच है, जिसको इसने देखा वो बुधवा के दादा ही थे। खैर उन्होंने आज तक किसी को कोई हानि नहीं पहुंचाई, बस इसको डरा दिया क्योंकि ये उनकी बात नहीं मान रहा था। उनके मरने से पहले तक गाने का शौक नहीं गया था उनका। कहीं भी बैठ के कभी भी गाना शुरू कर देते थे और मस्त खैनी मलते हुए कई घंटे एक ही जगह पे बिता देते थे। यह सुनकर चाचा जी को सारी बातें समझ में आ गई थी कि वो क्यों मेरे पास आए थे। उस दिन के बाद से चाचा जी कभी भी खेत में नहीं गए। गांव में ही किराने की दुकान खोल ली और खेती बाड़ी से उनका ज़्यादा मतलब नहीं रहा। दिन में कभी कभी तो चल भी जाते थे, लेकिन जैसे ही शाम के 6 बजते थे चुपचाप वो घर के अंदर होते थे। चाहे आंधी आए या तूफान, किसी की हिम्मत हो कि उनको घर से बाहर निकाल दे।
दोस्तों, आज की कहानी आपको कैसी लगी? आशा है बेहद पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर एक दिन भूता तथा रहस्यमयी कहानियों का आनंद उठा सके। जल्द ही मुलाकात होगी नई नई कहानियों के साथ। तब तक हम आपसे विदा लेते हैं।